शिव का जितना इस्मर्ण कर रहे हैं, आप शंकर को जितना भाव सरी जहार है, उसका सुख ही दूश्या है। शिव का जाता है कि अगर रजोधर्म की अगर कोई बिमारी है, उससे जोड़ी हुई कोई बिमारी है, कहीं आट पड़ गए है, तो उसके लिविश्यु महापुराण की पथा करती है, कि जो भी रुद्राक्चा आपके पास में हो, सिद्धतरा हुआ, उस रुद्राक्चा का सिदी एक मुखी से चव का युद्राक्च के उद्राक्चा आपको देखना पड़ेका नों प्पड़ेगा कैका कौन सा रुद्राक्चा crucial है एक मूखी है, चहाल मुखी है, युद्राक्चा प्याईब कौक उसका मंत्रुर पढ़कर उसको पानी में गला दीजिए ताम्वे के कल mêmes में सुबह रे सुबह रे उसका पानी पीना उस मंत्रु को पढ़कर चलु कर दो शरीर में जो गाँठ होगी तो धीरे धीरे और उसका सुख उसका आनंद शरीर का यह सुख आपने आप आनंत्रा आपको हेड़ाई में प्रसंता हेड़ाई चित्त में आनंद की अनुभूती होने आनंद का भाव प्रगट हो जाए मर पहले भी कहां च्पिर करते हैं सबसे कथोर लोहा लोहे से कथोर अगनी क्योंकि अगनी लोहे को गला देती है और अगनी से कथोर होता है पानी जो अगनी को बुझा देता है और पानी से कथोर होता है मनुष जो लोटे में बर के ड़कार जाता है और मनुष्य से ज़्यादा कटोर होती है बिमारी जो मनुष्य को ही निगल जाती है। इसका क्या विगाड़े जो भक्त हो महां काल है।